पंडने जा रहे हैं वो होगा हमारे पास useRef ठीक है ना useRef हमारे पास किसलिए use में होता है इसको हम देखते हैं सबसे पहले एक function में आऊँगा function का नाम क्या रखूंगा ref ठीक है और यह मेरे पास कुछ गलती है कर रहा हूं कि यहां पर यह नहीं आएगा यह नहीं आएगा और इधर आके इसको नीचे लेकर आता हूं return करा लेते हैं इसको ठीक है और इधर आने के बाद इधर h1 हो जाएगा this is useRef अच्या useRef जो है एक हुक है यह हमारे पास करता क्या है यह हमारे पास जैसे के मैंने बताया था हमारे पास कितनी डोम होती है react के अंदर कौन कौन सी अब जो हमारे पास जो एक्शुल डोम है हम उसको टार्गेट नहीं कर सकते थे लेकिन useRef हमें उसको डार्गेट करने का option देता है यह कि वर्चुल डोम जो होती है वह हमें नजर नहीं आ रही होती है तो हम तो उसको टार्गेट करी नहीं सकते थे मैंने पहले ही बताता है यह पर डोम नहीं होती है हम इस तरह से नहीं कर सकते है document.getelementbyid बगर कुछी नहीं होता है अभी मैं यहां पर यह करूँगा इसको आके app.j6 के अंदर import कराता हूं मैंने बोला ref नाम का एक component होगा इसको import करो यहां पर लगा दो ठीक है न अभी भार जाके देखते हैं किसा आ रहा है इसका server on कर ले दो यहां पर आया और command चला दी npm run div इसको आठाया इदर आया इदर आया ठीक है मेरे पास this is use ref आ रहा है वर्क कर रहा है अभी यहां पर हमारे पास देखते हैं directly किस तरह दर target करेंगे और DOM की सारी property को यूज करके चेक करेंगे एक दो चेक करा दूंगा आप लोगो रेफ के अंदर आते हैं सबसे बेले हमें यहां पर एक hook लेना पड़ेगा use ref सही है use ref मैंने hook ले लिया यह जो hook है कहां से आ रहा है अभी आपको import हुआ new हुआ react से यह आ रहा है यह मेरे पास एक function है पर इसको import करना पड़ेगा गलत लिखाई गया हाँ गलत use ref असल में वह spelling गलत लिख दी थी use ref क्या बात है मसला कर रहा है import पर हुआ भी नहीं हुआ हाँ हो तो गया यह बोलू है आ क्यों नहीं रहा मैंने आ पर लिया use ref यह मेरे पास एक function है हमारे पास जितने भी हुक्से हैं सारे function है सबके अलग अलग काम है इसका अलग काम है इसका बहुत जादा easy है let मैंने result लिख दिया यह आप रेफ कर लो जो भी करना है बस आप इसका नाम दे दो हम इसे बोलते है instance create कर दिया क्या create कर दिया instance instance का मतलब ही होता है हमने इसको एक variable में डाल दिया अब इस variable को जहां जहां पे भी हम जाके रख देंगे वह इसके साथ connect हो जायागा for example यह target करने का तरीका महां पर करते हैं document.getElementById यहां पर यह कर रहा है और बस यहां पर ले जाकर इस variable को जहां पर भी हम for example इस h1 में call कर दूँगा call करने का तरीका क्या है यहां पर हमारे पास एक attribute आता है RAF करके कौनसा RAF यह यह वाला RAF नहीं है यह attribute का नाम ही RAF है ठीक है यह attribute का नाम ही RAF है और इसके अंदर जो भी आपके क्या हो रहा है इसके अंदर इदर आया console में गया क्या दिख रहा है object दिख रहा है इस object के अंदर एक key आ रही है current नाम की क्या की आ रही है current नाम की लेकिन उसकी value क्या रही है undefined यह बोल रहा है कि इसकी value मुझे नहीं मिली लेकिन अगर हम अंदर आएंड़ और चेक करें, क्या दिखरा है? करंट की वेल्यूद क्या दिखा रहा हो? h1 मतलब के करंट के अंदर हमें वो वेल्यूद मिल रह पाफिध हो टार्गेट तो हो रहा है लेकिन ये भार ऐसा क्यों दिखा रहा? भार अंडिफाइन क्यों दिखा रहा है भार तो बोलना नहीं मिला लेकिन अंदर आके बोल रहा कि मिल गया ऐसा तो को इसलिए हो रहा है कि जब फर्स्ट राइम हमारी वेपसेट चलती है जब फर्स्ट राइम हमारी वेपसेट चलती है अब कोड चलता लाइन बालाइन ऐसा यह जब वो इदर आएगा हमारा code line बने चलना स्टार्ट हुआ तो सबसे पहले यह console चलेगा यह रेफ चलेगा भाई यह वाला जो रेफ है जब वो चले यह वाला जो रेफ लिखावा है हम उसको console कर आ रहे हैं तो सबसे पहले तो रेफ चलाएगा नहीं बात तो सबसे पहले रेफ चलाएगा तो रेफ के अंदर तो first time पर कोई सबसे पहले तो value होगी नहीं code line बने चल रहा है यह connect कहां पर हो रहा बाद में हो रहा है console उससे पहले ही हो जाता है connect होने से पहले बाद समझ में आ रही है रेफ का काम क्या है रेफ का काम है रेफ का काम है console करा के दिखा ना जब वेबसाइट चली first time पर code line by line चला तो रेफ के अंदर तो कुछ थाई नहीं उन्डिफाइन तो उससे नहीं console करा के दिखा दिया undefाइन जब थोड़ा और नीचे गया तो उसने देखा के रेफ कोल हो मुझे अगर मैं console इसको बाद में कराता तो मुझे सकता है कि response मुझे सही मिलता लेकिन हम बाद में console किस तना कराएंगे error आएगा यहाँ पर console चलता ही नहीं अब हम क्या करें अब मसला यह हमें use effect का use करना पड़ेगा यहाँ पर भी use effect करेगा क्या मैं आपको समझाता हूँ अभी हमने पड़ा use effect यूज एफेक्ट लगाया अब देखो यूज एफेक्ट यहाँ पर भी काम देगा मैंना आके बोला लोग करा के मुझे दिखा दो किसको रेफ को अब देखो क्या बोलेगा ह1 बोल रहा है अब ऐसा क्यों हुआ अब देखो ऐसा इसलिए हुआ यूज एफेक्ट चला होगा वह यूज एफेक्ट मिला होगा इसको जब इदर आया इदर आके देखा रेफ लगावा है तो जो इस्टेट अपडेट हो गई होगी जो उसके पीछे वे जो काम हो रहा है वेल्यू यहाँ से वहाँ चल गई होगी बात समझ में आई है तो इस वह ऐसे यह हमारे पास अब दिखा रहा है कि आपके पास H1 रखा हुआ है यह यूज एफेक्ट का फाइदा है अच्छा अभी फिलाल हम क्या करते हैं मैंने बोला जो मेरे पास रेफ आ रहा है इस रेफ के अंदर अभी मुझे यहाँ पर की मिल रही है करंट नाम की अब्जेक्ट है न मैंने बोला डोट करंट नाम की की निकाल लो अब क्या मिल रहा होगा पूरा H1 अब H1 के उपर कोई स्टैलिंग हमें करनी होती थी तो हम यहाँ पर जो भी हमें अपलाय करना हो तो हम कर सकते हैं जैसे के मैं आप पर कोई क्लास भिज़वा देता हूं यहाँ पर आगे सबसे पहले तो CSS करूंगा मैंने बोला आपको जो एक app.css मिलेगी ठीक है अब app.css में आया मैंने क्लास भिजा दी कलर नाम की ठीक है क कोई कलर नाम की अभी तो फिलाल तो कोई क्लास है नहीं बनानी पड़ेगी मैंने वोला इसका क्लर क्या कर देना रेड कर देना लेकिन रेड कप करना है जब यह क्लास आपको एच्वन को मिले तो उसका क्लर क्या कर देना रेड कर देना तो पहले तो हम लागा के चेक कर ले ओमुर्स पढूके टिखूएंगा जावास किवचाऊंगा हमने जावास्कीB के जारीच किलास भिजाने के तरीके दिखाया कॉन कोन खेते he yaad auch बहुत सारे तरीके द लेके थे हमने किलास भिजाने के किलास को भिजाना रिमूफ करना एड करना टोगल करना कि अधिनिय दोम बूल बूल गा सारी रिक्द राइक पडै लिए को टाइम नी गहाँ ए कंग वर लोल झाने को करने गा हो एक करणे करनार खे लयट्ष। मिहां सहार टार घ्ल गनने को से बैली तार्यूर्सक्रिक्श्ष्ष। कि आइज बढ़ाका मसत्विल तारिख लग रहा हुझाए तो था याइज एक आत को भी नहीं पता तो कभी नहीं मार रहें बहुत सारी में बताय थी एक भी नहीं थी एक टुमने पड़ा था सेट अडरिब्यू डूसरा हमने पड़ा ता क्लास लिस्त लगा थी ट्लास इसका हमने यह पर क्या करा, एक class भेज रहे हम, यह console मेरा काम कर नहीं, इसको लगाना की ज़रूती नहीं है, अब rave.current के अंदर h1 में ने target कर लिया, हम javascript के यहाँ पर एक method लगा रहे है, class list, ठीक है, यह suggestion नहीं देगा, हाँ से लिखना पड़ेगा, class list, class list का एक method था, dot aid, aid का का क class का नाम बताना होता था, कि class का नाम क्या होगा, तो मैंने class का नाम बता दिया, color नाम की class भेज दो, हो गया, अब यह java script के जरी, class भेज यहाँ पर नहीं लिखी भी है, यह मैंने, अगर हम यहाँ पर इसको आके check करें, elements के अंदर, तो हमें शायद यह दिखा देगा है, द और react का फायदा देखा, क्या हुआ, पूरा page rerender नहीं हुआ, सिर्फ वह एरिया चेंज हुआ है, यह मैंने पहले भी दिखा चुका हूँ, तो हम यहाँ पर multiple classes भी इसके अंदर भेज सकते हैं, यह मैंने बहुत जगा पर यूज कर रहा है, यूज रहे, बहुत जादा बस करो, हम नेविगेशन बाहर में इसको यूज करते हैं, मैंने बहुत सारी वेबसाइटों पर लगाए, इसको इसी बात नहीं है, अगर आपके बाद नेविगेशन बाहर आता है, छूटी स्क्रीन करने पर, उस पर किलिक करके टोगल खुलवाना है, तो इससे भी काम हो हो यूजर से इनमट के अंदर से वेजन निकल वानी है, इससे भी काम हो रहा था, जवर इनमट से वेजन निकल वानी क्या करने पढ़ेगा, समझ लो कि दर इनमट आरहा है, कुरंड के अंदर, इनमट डौट वेज़िवेशन बाहर चाईगी, बस, लेकिन आर गया our आप ल इन्पुट से वेल्यू कैसे लेंगे सारी, यहां पर तरीका चेंज होता है, सही है ना, तो बस यह ही है यूजरेफ, डायरेक्टली अगर किसी चीज को टार्गेट करना हो तो इस तरह से आप कर सकते हो, ठीक है कोई जादा हार्ड नहीं है, पिक्चर लेनी हो तो ले लो,